फैक्ट नंबर एक। बॉल्ड उकारी, ये बंदर ब्राज़ील और पेरू के अमेज़न नदी के आसपास के इलाकों में पाए जाने वाले बंदर हैं, जिनके पूरे शरीर में बाकी बंदरों की प्रजाति के मुकाबले बहुत घने और लंबे बाल होते हैं, लेकिन सिर पर एक भी बाल नहीं होता। यही कारण है कि इसे बॉल्ड उकारी नाम दिया गया है। इन बंदरों का चेहरा भी पूरा लाल रंग का होता है। इन बंदरों में जिसका चेहरा जितना ज़्यादा लाल होता है, उसे उतना ही ज़्यादा स्वस्थ माना जाता है। इन बंदरों के जबड़े भी बाकी बंदरों के मुकाबले बहुत मजबूत होते हैं, जिससे ये किसी भी चीज़ को आसानी से खा सक। फैक्ट नंबर दो। कैप्यूचिन मंकी सेंट्रल अमेरिका और साउथ अमेरिका में पाई जाने वाली न्यू वर्ल्ड मंकी प्रजाति के बंदर हैं, जिनका चेहरे से लेकर छाती तक के बाल भूरे रंग के होते हैं, जबकि बाकी का शरीर काले रंग का होता है। न्यू वर्ल्ड मंकी की प्रजातियों में कैप्यूचिन बंदर सबसे बुद्धिमान और समझदार प्रजाति है। इन बंदरों का दिमाग ही इनकी खासियत है। ये कुछ भी काम बहुत जल्दी सीख जाता है, इसीलिए बहुत से इंसान इन्हें घरों में पालतू बनाकर रखते हैं। फैक्ट नंबर तीन। मैंड्रिल सेंट्रल अफ्रीका में पाए जाने वाली बंदरों की प्रजाति है और ये दुनिया के सबसे रंग बिरंगे स्तनधारियों में से एक है। मैंड्रिल का मुंह लंबा होता है और मुंह में नीला, सफ़ेद और लाल रंग का डिज़ाइन बना होता है, लेकिन इनकी पूंछ बहुत ही छोटी होती है। मैंड्रिल बहुत बड़ा मुंह खोल सकते हैं और इनके दांत भी बहुत बड़े होते हैं, जिस वजह से ये बहुत डरावने लगते हैं, लेकिन ये इंसानों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते और उनके साथ घुल-मिल कर रहते हैं। फैक्ट नंबर चार। गिब्बन डॉट ये बंदर भारत, चीन, बांग्लादेश और इंडोनेशिया के कुछ भागों में पाए जाते हैं। ये छोटे आकार के बंदर होते हैं और इनकी खास बात होती है कि ये अपनी पूरी जिंदगी एक ही जीवन साथी के साथ गुजारते हैं। इन्हें पहचानना भी बहुत आसान होता है क्योंकि नर गिब्बन काले रंग के होते हैं, जबकि मादा गिब्बन सफ़ेद रंग की होती है। ये बंदर कुछ न कुछ शरारती हरकत करते रहते हैं, जिस वजह से लोगों को ये बहुत प्यारे लगते हैं, जैसे कि ये पिछले दोनों पैरों पर चलते हैं और अपना संतुलन बनाने के लिए दोनों हाथों को हवा में उठाते हैं। फैक्ट नंबर पाँच। सियमैन सियमैन भी गिब्बन परिवार के ही बंदर होते हैं, लेकिन ये आकार में गिब्बन से दोगुने होते हैं। ये मलेशिया, इंडोनेशिया और थाईलैंड के जंगलों में पाए जाते हैं। सियमैन पीछे से दिखने में चिंपैंजी की तरह लगती है, लेकिन इनकी गर्दन इन्हें बाकी सभी बंदरों की प्रजाति से अलग बनाती है।
इनके गर्दन में एक थैली लटकी होती है जो आकार में इनके सिर जितनी ही होती है, जिसका इस्तेमाल ये अलग-अलग ऊंची आवाज़ें निकालने के लिए करती है और इसमें ये खाने को भी सुरक्षित रख सकती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।